Hello friends, welcome to Sushma's craft and creation channel. Friends, आज मैं आपको शटल के साथ ये ब्यूटीफुल सा इयररिंग बनाना सिखाऊँगी। तो आपको देखने में लग रहा होगा कि ये बहुत कॉम्प्लिकेटेड है, थोड़ा सा टिकलिश तो जरूर है, लेकिन जैसे जैसे बनाती जाऊँगी आपको बताती जाऊँगी कि मैं इसको कैसे वर्क करती हूँ। सबसे पहले तो मैं आपको वर्बली थोड़ा सा बता देती हूँ कि मैंने इसको कहाँ से शुरू किया है और कैसे इसको फिनिश किया है। तो मैंने इसको इस पॉइंट से शुरू किया है, ये देखिए, इस पॉइंट से। इस पॉइंट से बनाते हुए मैंने सबसे पहले ये तीन रिंग्स बनाई हैं। तीन रिंग्स बनाने के बाद मैंने ये कॉन्टिन्यूएशन का वर्क किया, फिर उसके बाद ये रिंग बनाई, फिर ये कॉन्टिन्यूएशन का वर्क किया, फिर ये रिंग बनाई, उसके बाद कॉन्टिन्यूएशन में ही दूसरी रिंग बनाई और उसके बाद ये वाला वर्क किया। फिर यहाँ से यहाँ आई और यहाँ ये वाली रिंग बनाई और उसके बाद फिर यहाँ से अपने मोटिव को रोटेट करती हुई यहाँ पहुँच गई। यहाँ पहुँचने के बाद मैंने ये वाली रिंग बनाई, फिर ये कॉन्टिन्यूएशन का वर्क, फिर तीन रिंग्स मैंने कॉन्टिन्यूअसली बनाई। इतना बनाने के बाद आपको सेकंड हाफ ऑटोमेटिकली समझ आएगा कि कैसे बनता है। उसके बाद ये इसका ही हाफ है, तो इसको भी मैंने ये वाले जो कॉन्टिन्यूएशन का वर्क है उसको रिपीट करते हुए यहाँ पे ये वर्क किया, फिर ये रिंग जो है यहाँ बनी, फिर ये वर्क, जैसे जैसे मैं इसको डबल करती हूँ इसको साथ में ज्वाइन भी करती जाती हूँ। ये वर्क किया, ये इसके साथ ज्वाइन किया, ये लूज छोड़ दिया। फिर उसके बाद यहाँ जब मैं ये वर्क किया तो ये वाली रिंग बनाते हुए इसको इसके साथ ज्वाइन किया, फिर ये कॉन्टिन्यूएशन का वर्क किया, कॉन्टिन्यूएशन में ही ये दूसरा वर्क दोबारा किया। और यहाँ से थोड़ा सा टिकलिश है कि ये कॉन्टिन्यूएशन का वर्क करने के बाद ये कॉन्टिन्यूएशन का वर्क कैसे करना है, ये जब बनाऊँगी तो आपको बताऊँगी। उसके बाद दोबारा से मैंने ये दो रिंग्स कॉन्टिन्यूसली बनाई, उनको बनाने के लिए भी मैंने पहले ये वाली रिंग बनाई, फिर इसको जब बनाया तो इसको इस इस कॉन्टिन्यूएशन के वर्क के साथ भी अटैच किया और इस वाली रिंग के साथ भी अटैच किया। तो इस तरीके से यहाँ पहुँची, फिर जब ये बनाया तो यहाँ अटैच किया, यहाँ बनाया तो मैंने इस रिंग के साथ अटैच किया, फिर ये वर्क करके ये वाली रिंग कंप्लीट की और फिर उसके बाद यहाँ से यहाँ आके फिनिश किया इसको। मेरी आपको सजेशन है कि सबसे पहले आप इस इयररिंग का स्क्रीनशॉट ले लें ताकि आपको पता लग सके कि इस मोटिव को हमने कैसे प्रोसीड करना है। तो इसको बनाने के लिए मैंने एंकर के 20 ग्राम गोले का इस्तेमाल किया है। कलर आप अपनी मनपसंद ले सकते हैं। और ये जो थ्रेड है मैंने इसमें भर लिया और इस कॉन्टिन्यूएशन के थ्रेड को भी बीच में से नहीं काटा। अब साथ ही हम वर्क शुरू करेंगे। तो वर्क शुरू करने के लिए सबसे पहले हम ये तीन रिंग्स बनाएँगे। ये तीन रिंग्स मैंने eight double knot picket eight double knot, फिर सेकेंड रिंग बनाई eight double knot picket eight double knot, फिर थर्ड रिंग बनाई eight double knot picket eight double knot. तीन रिंग्स बनाने के बाद फिर ये कॉन्टिन्यूएशन वर्क करेंगे। तो सबसे पहले मैं आपको ये तीन रिंग्स जो हैं वो बना के दिखाती हूँ। यहाँ से हम ऐसे स्टार्ट करेंगे। सबसे पहले एक रिंग बनाएँगे, एक रिंग बनाने के बाद हम कॉन्टिन्यूएशन में ऐसी तीन रिंग्स बनाएँगे, कहीं ज्वाइन नहीं करेंगे और बिल्कुल साथ से ही हर रिंग को शुरू करेंगे। ये देखिए, फिर से जो सेकंड रिंग शुरू करनी है, हमने बिल्कुल इसके साथ ऐसे बिल्कुल साथ पास लाके शुरू करनी है। तो इस तरीके से हम ये तीन रिंग्स जो हैं बिल्कुल साथ साथ बना लेंगे। तो ये देखें, हमने ये तीन रिंग्स कॉन्टिन्यूसली बना ली हैं। तो अब इसके बाद हमें ये कॉन्टिन्यूएशन का वर्क करना है। ये ट्वेल्व डबल नॉट्स हैं। मैं हर पॉइंट पे आपको बना बना के दिखाती रहूँगी। ये नॉट्स भी हम बिल्कुल इससे, बिल्कुल इसके साथ शुरू करेंगे ऐसे। तो ये देखें, हमने ये कॉन्टिन्यूएशन का वर्क कर लिया। अब हम ये वाली रिंग बनाएँगे। ये ring ten double knot picket और टेन डबल नॉट की है। अब हम इस मोटिव को यूँ फ्लिप करेंगे और ये वाली रिंग बनाएँगे। अब हम बिल्कुल साथ यहाँ पे ये रिंग बना लेंगे। तो देखें, ये हमने रिंग बना ली। अब आप यहाँ पे इसको अगर देखेंगे तो आपको समझ आएगी कि ये जो हमारी रिंग है, ये टॉप की रिंग है और ये दो नीचे वाली रिंग्स है। तो अब जो कॉन्टिन्यूएशन का वर्क है, वो यहाँ से नीचे को आना है ऐसे। आप देख सकते हैं, ये वर्क यहाँ से नीचे को आना है। तो रिंग तो हमारी यहाँ पे है और हमारे थ्रेड्स इस तरफ़ है। तो हम क्या करेंगे, इन थ्रेड्स को रोटेट कर लेंगे अंदर की तरफ़, ऐसे। जब ये अंदर की तरफ़ आ जाएँगे तो हम इसको यूँ फ्लिप करके इसके साथ अटैच करेंगे। तो क्योंकि हमने इस इस रिंग के साथ इसको अटैच करना है तो इसलिए हम अब कॉन्टिन्यूएशन में वर्क करते हुए इसके साथ अटैच करेंगे। सबसे पहले आप इसका स्क्रीनशॉट ले लें, आपको ऑटोमेटिकली पता लगेगा कि ये वर्क करने के बाद, ये रिंग बनाने के बाद हमें अंदर की तरफ़ कॉन्टिन्यूएशन का वर्क करना है, इसलिए हमें मोटिव को फ्लिप करना पड़ा। तो अब हम फोर डबल नॉट लगाएँगे, बिल्कुल पास से। फोर डबल नॉट लगाने के बाद हम इसको ये वाली जो रिंग है इसके साथ अटैच करेंगे। और अब इसके बाद हमने seven double knot picket, seven double knot लगा के इस कॉन्टिन्यूएशन वाले वर्क को कंप्लीट करना है। तो देखिए, हमने ये वाला वर्क यहाँ तक कंप्लीट कर लिया। अब इसके बाद ये जो रिंग बनेगी, ये हमारी एट डबल नॉट ज्वाइनिंग और एट डबल नॉट है। और ज्वाइनिंग किसके साथ करनी है? इस रिंग के साथ। हम हर वर्क को बिल्कुल साथ से शुरू करेंगे ताकि बहुत अच्छी हमारी फिनिशिंग आए। तो अब हम एट डबल नॉट लगाकर इस रिंग को ये पहली बनी हुई रिंग के साथ अटैच करेंगे। ये एट डबल नॉट लगा लिए हैं। अब हम ये वाली जो हमारी लूज रिंग अभी हमने बनाई है, इसके साथ इसको यहाँ पे अटैच करेंगे और उसके बाद एट डबल नॉट लगाकर इस रिंग को कंप्लीट कर लेंगे।
ये देखें, हमने और एट डबल नॉट्स लगा लिए, अब इस रिंग को हम कंप्लीट कर लेंगे। अब इस रिंग को हमने कंप्लीट कर लिया है, अब हम एक रिंग और यहाँ पे बनाएँगे, लेकिन इस पे हमने दो पिकेट्स बनानी है। तो इसलिए हमने क्या किया, इसमें eight double knot picket, two double knot picket और सिक्स डबल नॉट लगा के इस रिंग को यूँ ही लूज बना लिया। यहाँ पे एक और रिंग बना रहे हैं। तो ये देखिए हमने पहले एट डबल नॉट लगाए, फिर एक पिकेट, फिर टू डबल नॉट पिकेट और फिर सिक्स डबल नॉट. तो ये भी सिक्सटीन डबल नॉट की एक हमारी रिंग बन गई है, जो हमने कंटिन्यूएशन में बनाई है। पहले ये बनाई, फिर उसके बाद ये बनाई, ये रिंग बनाई, अब हमने ये रिंग बना ली। ये रिंग बनाने के बाद अब ये कॉन्टिन्यूएशन का वर्क करेंगे। इसमें हमने ट्वेल्व डबल नॉट लिए हैं और इसको हमने इसी पॉइंट जहाँ पे हमने ये दो ज्वाइन किए थे उसी पॉइंट पे ज्वाइन कर दिया। ये रिंग बना के हम इसको फिर से फ्लिप कर रहे हैं ऐसे। क्यों? क्योंकि हमने ये जो कॉन्टिन्यूएशन का वर्क करना है उसको हमने इस पॉइंट पे ज्वाइन करना है। देख रहे हैं, मैंने इसको मोटिव को सामने रखा और इसको इस रिंग को फ्लिप कर लिया। फ्लिप करने के बाद ये बाहर की तरफ थ्रेड्स आ गए। अब इस थ्रेड को हम कंटिन्यूएशन में वर्क करते हुए इस पॉइंट पे अटैच करना है। तो इसमें हमने अब ट्वेल्व डबल नॉट्स लगा लेने हैं। ये हमने ट्वेल्व डबल नॉट लगा लिए और इसको हमने किसके साथ ज्वाइन करना है, ये जो दो रिंग्स हमने ज्वाइन की हुई हैं इसी पॉइंट पे हमने इसको शटल वाले थ्रेड को इसके साथ ज्वाइन कर लेना है ऐसे, और इसमें से शटल पास करेंगे। तो ये हमारा यूँ ज्वाइन हो गया। ये देखें हम कैसे बना रहे हैं। अब हमने यहाँ पे पहुँच गए हैं, इसको हमने ज्वाइन कर लिया है। अब ये वाला कॉन्टिन्यूएशन वर्क होगा, इसमें हम 18 डबल नॉट लगा के इस सेमी सर्कल को बना लेंगे। बिल्कुल साथ से शुरू करेंगे। देखें हमने ये वाला वर्क जो है कॉन्टिन्यूएशन में कंप्लीट कर लिया है। अब हमें ये लूज रिंग बनाएँगे। ये टेन डबल नॉट पिकेट और टेन डबल नॉट की एक लूज रिंग बनेगी इसके साथ। तो हम इसको यूँ फ्लिप करेंगे और यहाँ पे पहले अपनी रिंग बना लेंगे। बिल्कुल पास से वर्क शुरू करेंगे और रिंग बनाएँगे टेन डबल नॉट पिकेट और टेन डबल नॉट की। ये देखें हमारी रिंग बन गई। आप यहाँ से देख सकते हैं ये हमने रिंग कंप्लीट कर ली है। अब ये वाला जो वर्क करेंगे हम कॉन्टिन्यूएशन में, कॉन्टिन्यूएशन का वर्क अंदर की तरफ होगा। ये देखें ये जो वर्क है इस तरफ होगा, क्योंकि हमने ये जो दो रिंग्स बनाई थी इसकी जो दो पिकेट्स हैं उसमें से एक पिकेट के साथ हमने कॉन्टिन्यूएशन वर्क को ज्वाइन करना है। तो हम ये पूरा मोटिव यूँ फ्लिप करेंगे। फ्लिप करने के बाद कॉन्टिन्यूएशन का वर्क करेंगे और सेवन डबल नॉट लगाकर इस पिकेट के साथ हम इस कॉन्टिन्यूएशन वर्क को ज्वाइन करेंगे। हम बिल्कुल इसके साथ से ही वर्क शुरू करेंगे।
सबसे पहले seven double knot. Seven double knot लगाने के बाद ये जो हमारी रिंग की दो पिकेट्स हैं, इसकी फ़र्स्ट पिकेट के साथ हम इस कॉन्टिन्यूशन वाले वर्क को अटैच कर लेंगे। यूँ अटैच करने के बाद हम फोर डबल not picket फिर सेवन डबल not लगाकर इस सेमी सर्कल को कंप्लीट करेंगे। ये देखिए, हमने इसको ज्वाइन भी कर लिया, एक पिकेट भी बना ली और उसके बाद सेवन डबल not. अब उसके बाद आप देख सकते हैं कि हमने ये वाली रिंग बनाई है। तो इस रिंग को हम कैसे बनाएँगे? एट डबल not joining पहली रिंग के साथ, उसके बाद फोर डबल not, फिर एट डबल not, means eight और एट सिक्सटीन, सिक्सटीन और फोर ट्वेंटी। तो ये हमारी ट्वेंटी डबल नॉट्स की रिंग होगी। ये भी ट्वेंटी की है, लेकिन इसमें हमने टेन डबल not और टेन डबल not के बाद पिकेट थी। इसमें हमने दो जगह ज्वाइन करना है, इसलिए हमने इसको ब्रेक कर लिया। Eight double knot joining, four double knot और उसके बाद एट डबल not और इस रिंग को कंप्लीट करेंगे। इस मोटिव को हम यूँ फ्लिप करेंगे और उसके बाद रिंग बनाएँगे जिसको हम इसके साथ ज्वाइन करेंगे। देखिए, हमने एट डबल not के बाद ज्वाइनिंग, फिर फोर डबल नॉट्स, उसके बाद पिकेट, फिर एट डबल not लगा के इस रिंग को बना लिया। अब इसके बाद ये देखें, हमने एक कनेक्टर बनाया है फोर डबल not का कॉन्टिन्यूएशन के वर्क के साथ, और उसके बाद हमने ये तीन रिंग्स सेम इसी तरीके से बनाई है जैसे हमने ऊपर वाली तीन बनाई थी। तो हमने फ़र्स्ट वाली जो रिंग है वो एट डबल not के बाद इस वाली पिकेट के साथ जो हमने एक एक्स्ट्रा पिकेट बनाई है उसके साथ अटैच कर दिया और फिर इस रिंग को कंप्लीट कर लिया। उसके बाद ये रिंग और ये रिंग। तो मैं आपको ये सारा मोटिफ इकट्ठा बना के अब दिखाऊँगी। तो ये देखिए, मैं आपको हर पॉइंट के बाद बता रही हूँ ताकि आपको अच्छे से समझ लगे कि ये मोटिफ मैं कैसे प्रोसीड कर रही हूँ। तो देखें, ये हमारा ऑलमोस्ट हाफ़ जो मोटिफ है वो बनके कंप्लीट है। अब ये जो हाफ़ है इसका मिरर इमेज अब बनाना है। तो जहाँ तक आपको क्लियर हो गया कि मैं किस तरीके से वर्क करती हुई आ रही हूँ, आप, मैं इसलिए बार बार दिखा रही हूँ ताकि आप इनको देख के समझ सकें कि इसके बाद कैसे वर्क होगा। अब हम क्या करेंगे, ये देखिए यहाँ तक हम पहुँच गए हैं। उसके बाद हम ये वाला कनेक्टर जो बनाया था ये दोबारा बनाएँगे इस तरफ और ये वाली रिंग बनाएँगे। ये रिंग यही सेम रिंग है जिसमें हमने eight double knot joining, four double knot और एट डबल not. तो इसमें भी हम क्या करेंगे, एट डबल not लगा के ज्वाइनिंग कर लेंगे इस रिंग के साथ और फिर फोर डबल not लगा के एक पिकेट लूज और फिर उसके बाद एट डबल not लगाकर ये रिंग कंप्लीट करेंगे। तो ये देखें, हमने ये वाली रिंग बना ली। अब ये कॉन्टिन्यूएशन का वर्क करते हुए सेवन डबल not के बाद इस पिकेट के साथ ज्वाइन करेंगे, उसके बाद फोर डबल not, एक पिकेट लूज, फिर सेवन डबल not लगाएँगे। तो ये देखिए, हमने ये कॉन्टिन्यूएशन का वर्क कर लिया। कॉन्टिन्यूएशन वर्क करने के बाद हम मोटिव को फ्लिप करेंगे और ये वाली रिंग बनाएँगे जिसको हम इस वाली रिंग के साथ ज्वाइन करेंगे। तो इसमें हम टेन डबल not joining और टेन डबल not लगा के रिंग कंप्लीट करेंगे। ये रिंग हमारी बन गई। अब ये वाला कॉन्टिन्यूएशन का वर्क होगा, इसमें हमने एटीन डबल not लगाए थे।
अब हमें 18 डबल नॉट लगाने हैं, लेकिन कर्व जो है वो बाहर से अंदर की तरफ़ होना चाहिए, तो इसलिए हम मोटिव को फ्लिप कर लेंगे ताकि यहाँ पे ये हमारा कॉन्टिन्यूएशन का वर्क हो सके। तो देखिए हमने ये 18 डबल नॉट्स लगा लिए। आप देख सकते हैं ये 18 डबल नॉट लगाने के बाद ये वाला कॉन्टिन्यूएशन वर्क फिर से दोबारा होगा। उसके बाद ये दो रिंग्स बनेंगी। यहाँ पे थोड़ा सा टिकलिश है कि इसको हमने कैसे दोबारा से इसी तरफ़ रोटेट करना है। 18 डबल नॉट कंप्लीट करने के बाद हम एक पिकेट डालेंगे ऐसे। पिकेट लगाने के बाद हम कॉन्टिन्यूएशन वर्क कंटिन्यू करेंगे, लेकिन हम इसको रिवर्स कर लेंगे ऐसे। ऐसे करने के बाद ऐसे, ये देखिए हमने इसको रोटेट कर लिया। रोटेट करने के बाद हम फिर से वर्क करेंगे। इसमें हमने ट्वेल्व डबल नॉट्स लिए थे। ये मोटिव को हम पीछे कर लेंगे ऐसे और फिर से रिवर्स करने के बाद ट्वेल्व डबल नॉट लगाएँगे। पिकेट के बाद ट्वेल्व डबल नॉट हम और लगाएँगे। ये देखें हमने 18 डबल नॉट के बाद पिकेट, फिर उसके बाद ट्वेल्व डबल नॉट, और उसके बाद ये जो पिकेट है इसको हमने यहाँ से मोटिव को रोटेट कर दिया अंदर की तरफ ऐसे, और ये जो हमारा कॉन्टिन्यूएशन वाला थ्रेड है इसको हमने अच्छे से खींच लिया ऐसे। तो ये ऑटोमेटिकली आप देख सकते हैं कि यहाँ से हमारी मोटिव जो है वो रोटेट हो गया। रोटेट होने के बाद हम जब इसमें पिकेट्स, जब हम इसमें रिंग ज्वाइन करेंगे तो ये बहुत अच्छे से आपको क्लियर हो जाएगा कि यहाँ से हमने कैसे बनाया है, ऐसे और ऐसे बन गया। अब इस पॉइंट पे पहुँच गए हैं तो हम ये वाली रिंग बनाएँगे। तो इस रिंग को हम इसी पॉइंट के साथ ज्वाइन करेंगे, जो हमने पिकेट बनाई है इस पिकेट के साथ ज्वाइन करेंगे। तो इस रिंग को बनाने के लिए हम एट डबल नॉट ज्वाइनिंग और एट डबल नॉट लगाएँगे। तो अब हम शटल वाले थ्रेड से यहाँ पे रिंग बनाते हैं। ये देखिए आप, मैंने इसको ऐसे ही पकड़ा हुआ है ताकि आपको अच्छे से क्लियर हो जाए कि ये किस तरीके से वर्क हो रहा है। ये इस पॉइंट पे थोड़ा सा टिकलिश है, इसलिए मैं इसको डिटेल में आपको बता रही हूँ। आप एट डबल नॉट लगाएँ, ये एट डबल नॉट लग गए हैं। अब ये जो हमने यहाँ पे पिकेट बनाई थी, इस पिकेट के साथ हम इस रिंग को ज्वाइन करेंगे। और भी क्लियर हो जाएगा अब आपको जब आप ज्वाइनिंग कर लेंगे। अब नेक्स्ट एट डबल नॉट लगा के इस रिंग को कंप्लीट कर लेंगे। देखें हम ये सेमी सर्कल बना के उसके बाद रिंग बना ली। अब जो हम ये इसके साथ कॉन्टिन्यूएशन में दूसरी रिंग बनाएँगे उसको हम ये पीछे वाले कॉन्टिन्यूएशन के साथ भी ज्वाइन करेंगे और जो इस तरफ से रिंग आ रही है ये वाली, इसके साथ जो एक पिकेट बची है उसके साथ भी ज्वाइन करेंगे। तो आप देख सकते हैं ये जब वर्क करूँगी मैं यहाँ पे रिंग बनाऊँगी तो यहाँ पे भी ज्वाइन करूँगी और यहाँ पे भी ज्वाइन करूँगी। तो सबसे पहले हम इस मोटिव को यूँ फ्लिप करेंगे, ऐसे पलटेंगे और यहाँ पे रिंग बनानी शुरू करेंगे। सिक्स डबल नॉट लगा के यहाँ पे ज्वाइन करेंगे, फिर टू डबल नॉट, फिर यहाँ पे ज्वाइन, फिर एट डबल नॉट लगा के रिंग को कंप्लीट करेंगे।
ये देखिए, इस थ्रेड को नीचे कर लेंगे और यहाँ पे हम रिंग बनाएँगे ऐसे और इन दोनों पॉइंट के साथ ज्वाइन करेंगे। तो I hope आपको अच्छे से क्लियर हो रहा होगा कि अब कहाँ पे हम पहुँचे हैं। हमने ये दोनों रिंग्स बना ली हैं। अब यहाँ से हम कॉन्टिन्यूएशन का वर्क करेंगे। ये सेवन डबल नॉट और ये इधर वाली साइड की जो पिकेट है इसके साथ ज्वाइनिंग, फिर सेवन डबल नॉट और ये ऊपर की जो रिंग आ रही है हमारी इसके साथ ज्वाइनिंग और उसके बाद ये फोर डबल नॉट के बाद सेमी सर्कल हमारा कंप्लीट होगा। तो अब हम ये जो कॉन्टिन्यूएशन का वर्क करेंगे उसको इसके साथ भी ज्वाइन करेंगे और ये जो हमारी ऊपर से रिंग आ रही है इसके साथ भी ज्वाइन करेंगे। तो I hope आपको काफी क्लियर हो गया होगा कि जब हमने ये कॉन्टिन्यूएशन का वर्क किया इसको इसकी पिकेट के साथ और ये जो हम ऊपर टॉप पे तीन रिंग्स बनाई थी इसकी सेकंड रिंग की जो पिकेट है उसके साथ ज्वाइन करके फोर डबल नॉट लगा के ये वाला पोर्शन हमने यहाँ तक नीट कर लिया। अब हम टेन डबल नॉट और ज्वाइनिंग, ये जो हमारा पॉइंट है यहाँ पे सेम पॉइंट पे ज्वाइनिंग होगी और फिर टेन डबल नॉट लगाकर ये रिंग कंप्लीट करेंगे। तो ये देखिए हमने ये वाली रिंग भी बना के कंप्लीट कर ली। अब हम ये लास्ट जो हमारा कॉन्टिन्यूएशन का वर्क है इसमें हमने ट्वेल्व डबल नॉट्स लगाए थे, तो अब हम ये ट्वेल्व डबल नॉट्स लगाकर तीनों रिंग्स के सेंटर में इसको अटैच कर देंगे। ये देखें थ्रेड हमारा अंदर की तरफ था, जब हमने इसके जब हमने ये रिंग कंप्लीट की तो ये कॉन्टिन्यूएशन वाला जो थ्रेड है हमारा ये अंदर की तरफ है, तो इसको हम शटल के थ्रेड को इधर करेंगे और इसको बाहर की तरफ करते हुए यहाँ पे ट्वेल्व डबल नॉट्स लगा लेंगे। ये हमने खुद देखना होता है कि हमारा जो सेमी सर्कल है वो किस तरफ बनना है, तो हमें थोड़ा सा रोटेट करना पड़ता है। लेकिन जब हम इसको प्रेस करेंगे पूरे मोटिव को तो ये बिल्कुल कहीं पे भी पता नहीं चलेगा कि आपने इसको रोटेट किया है। हमने ट्वेल्व डबल नॉट्स लगा लिए। अब ये जो हमारा सेंटर वाला पोर्शन है यहाँ पे हम इस थ्रेड को यूँ निकालेंगे और इसमें से हम अपनी शटल को पास करते हुए इस मोटिव को यहाँ पे खत्म करेंगे। ये देखिए, तो यहाँ पे इसको फिनिश करने के बाद हम इन थ्रेड्स को काट लेंगे और आपस में इनको स्क्वायर नॉट की मदद से टाइटली गांठ लगा देंगे। ये देखिए, तो हमारा इयरिंग तो बनके रेडी है। पहले हम इसको प्रेस करेंगे तो आपको अच्छी इसकी फिनिशिंग, जैसे ये आपको दिखाई दे रहा है तब ये दिखाई देगा। देखिए, ये प्रेस करने के बाद इसकी फिनिशिंग जो है वो कितनी अच्छी आ गई है। तो अब हम इस थ्रेड को काटने से पहले फेविक्विक के साथ सील करेंगे। सिर्फ एक ड्रॉप हम यहाँ पे फेविक्विक का लगाएँगे बस। और जब ये स्टिफ हो जाएगा तो हम इसको बिल्कुल पास से ट्रिम कर देंगे। खुलेगा भी नहीं और अच्छे से सील भी हो गया। अब इस ईयर हुक को हम इसके बीच में डाल देंगे। ये सेकेंड ईयर रिंग भी हमारा बन के रेडी है। तो ये देखने में बहुत ब्यूटीफुल है। आप इनमें बीड्स भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन चूँकि मैं इसको पहली बार सिखा रही हूँ तो मुझे लगा कि मैं आपको पहले सिंपली इसको बनाना बता दूँ। बीड्स तो आप कहीं पे भी बाद में डाल सकते हैं। तो अगर आपको मेरा ये आज का वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ इसको अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you so much. Bye bye.